Hi friends, welcome to my channel D's beauty hacks. आज हम बनाने वाले हैं charcoal soap, जो कि बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और आपकी स्किन को पूरी तरह क्लियर और ग्लोइंग बना देगा। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पहली बार देख रहे हैं तो मैंने शायद दो महीने पहले बहुत सारे सोप के वीडियो डाले थे। मैंने बहुत सारे होममेड साबुन बनाना आपको बताया था और आपने वो इस्तेमाल भी किए और मुझे भी बताया, तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और <laughs> मेरे वीडियो डालने के बाद बहुत सारे चैनल वालों ने बिल्कुल सेम टू सेम, बिल्कुल भी चेंज करे बिना वैसे ही वीडियो डाले। उस बात का मुझे थोड़ा बुरा लगा। कम से कम थोड़ा चेंज तो कर सकते हैं, बिल्कुल ही सेम क्या डालना। एनीवे anyway, मैं कुछ नहीं कर सकती, जिसको कॉपी करनी है वो करेगा ही। सो, इस सोप को बनाने के लिए हमें दो चीज़ें लेनी है, charcoal powder और बादाम का तेल। और सोप बेस आप ले सकते हो या फिर पियर सोप ले सकते हो, जो कि ग्लिसरीन बेस सोप है, प्योर सोप है, काफ़ी अच्छा है आप सबकी स्किन के लिए, मतलब वो हर किसी को सूट कर जाता है। अगर आप वो नहीं लेना चाहते हो तो आप ट्रांसपेरेंट सोप बेस ले सकते हो या फिर सोप बेस ले सकते हो। सिर्फ मैं उन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप मंगवा सकते हैं। charcoal powder भी आपको शायद इजीली ना मिले, उसका भी लिंक मैं आपको दे दूंगी। और charcoal powder की जगह आप चारकोल कैप्सूल या टैबलेट भी ले सकते हैं। charcoal powder हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आपके ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं या फिर आपकी स्किन पे एक्सेस ऑयल है या फिर पिंपल्स एक्नी है, ये उन्हें पूरी तरह दूर करके आपकी स्किन को एकदम क्लियर और ग्लोइंग बना देगा और आपकी स्किन की ये एकदम डीप क्लीनिंग करेगा। सो, ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आप इसका फेस पैक भी बना सकते हैं, वो भी मैं आपको जल्दी बनाना बताऊंगी। आ, तो मेरे चैनल से आप यूं ही जुड़े रहिए। चलो अब स्टार्ट करते हैं बनाना। इसके लिए मैंने लिया है वन स्पून charcoal powder और पियर सोप और वन स्पून बादाम का तेल। सो, आप ये ले लें, अगर वो मैंने आपको बताया, सोप बेस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और charcoal powder का भी। फिर आपको एक ग्लास लेना है या कोई भी कंटेनर ले लीजिए, उस पर ऑयल लगा लीजिए ताकि आपका सोप चिपके ना। वैसे तो ये नहीं चिपकेगा बट फिर भी। इसके बाद आप अपने सोप को कद्दूकस कर लीजिए या फिर सोप बेस को कद्दूकस कर लीजिए। और एक और बात, आप हर कोई सोप नहीं ले सकते हो, आप ऑयल बेस या ग्लिसरीन बेस सोप ही ले सकते हो। फिर आपको इसे मेल्ट करना है गर्म पानी के कंटेनर, गर्म पानी के बर्तन में रखकर। फिर इसे मेल्ट होने के बाद आपको जल्दी से इसमें charcoal powder और बादाम का तेल डाल देना है, वरना ये जम जाएगा। आपको ये वाला प्रोसेस बहुत ज़्यादा जल्दी करना है। बादाम का तेल हमारी स्किन को लाइट बनाता है। आप चाहो तो कैप्सूल भी ऐड कर सकते हो विटामिन ई के, या फिर कोकोनट ऑयल भी ऐड कर सकते हो। फिर आप इसे कंटेनर में रखकर फ्रिज में रख दीजिए। अगर आप फ्रीजर में नहीं रखते हैं फिर भी ये जम जाएगा और बनने के बाद आपको इसे वापस फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये मेल्ट नहीं होगा। सो आप देख सकते हैं हमारा कितना प्यारा सोप बना है।
आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपको स्क्रीन पे जो मेरे चैनल का नाम दिख रहा है, आप उसे भी दबा सकते हैं ताकि आप मेरे चैनल से जुड़े रहें और आप मेरे सोप के और भी वीडियो देख सकते हैं। मैं सारे वीडियोज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।